राज़स्टान में आई जित, राज़स्टान परतिवगी परिक्षायוכ की तैयरी कने वाले सबी अभ्यारतियों का दिल खोल कर इस वीडियो पर स्वागत है दोस्तो, आज की इस वीडियो में हम बात कने वाले हैं, जो सामाने विज्ञान के प्रशन पूछे जाते हैं चाहे आप राजस्तान रीट भरती परिक्षा, अध्यापक भरती परिक्षा, दित्या स्रेणी शिक्षक भरती परिक्षा, RAS हो गई, SI परिक्षा, LDC, राजस्तान CET, जूनियर अकाउंट टेंड, प्री बियर, BSTC, ठीक है? इसके साथ इराजस्तान, पुलिस, महिला परिक्षक, व्याख्यता, ग्रामविकास अधिकारी, पटवार, SSC या फिर रेलवेज जैसी किसी भी एक्जाम के त्यारी कर रहे हो, जिसमें आपके जनल साइंस पूछी जाती है, तो यह वीडियो आपी के लिए है, तो आज किस वी प्रशन किसी ना किसी एक्जाम में पूछे जा चुके हैं, 2022 तक की जितनी भी एक्जाम हुई है, राजस्तान के अंदरगत, उन एक्जाम में यह प्रशन पूछे जा चुके हैं, तो इसके साथ इसको हम नाम दे सकते हैं, सामाने विज्ञान आल एक्जाम रिवीव के नाम की है और ये किताब के माध्यम से बनाएगी PDF है ठीक है आप ऐसा मत सोचना कि समने टाइप नहीं किया तो दोस्तों मैं आपको authentic book के माध्यम से यहां पे कुछ चीजे बताने वाला हूँ तो आपका भी एक करतवे बनता है कि आप इस वीडियो को आंते तक देखे और अपना ग्यान को एक इस्तिर में रहते हुए ग्रहन करें तो चलिए पहला प्रिशन बनता है आपके लिए कि निमले के तमय से कौन सा ए प्रती आक्सिकारक नहीं है अब बात करते हैं प्रती आक्सिकारक अनु होते क्या है तो प्रती आक्सिकारक वे अनु है जो अन्य अनु को आक्सिकरण से बचाते हैं या अन्य अनु की आक्सिकरण परिक्रिया को धीमा कर देते हैं प्रती आक्सिकारक कहलाते है ठीक है चलि अगले प्रशन के बात करते हैं अगला प्रशन है कि हर वर्ष विश्वत तमाकू निशेद दिवस निमले कितमें से किस दिनांग को मना जाता है तो हर वर्ष प्रती वर्ष विश्वत तमाकू निशेद दिवस अपने एक माई सोरी दोस्तों माई 31 को मना जाता है कि सरलतम से सरलतम प्रशन भी पूछा जा सकता है तो विस्व परियाओन दिवस अपने 5 जून को मना जाता है चलिए इसके साथ अगले प्रशन बात करता है कि निमले कित में से किसकी आवाज की आवर्ती नियूनतम होने की संभावना है यानि कि ऐसी कौन सी इन में से किसकी आ वार्ती तक लेजा सकते हैं यह प्रशनajus को साइज अपने ग्रामविकास अधिकारी जो एक्जाम व्ही थी उसमें पूछा गया प्रशन आगला आगे तेल पानी में क्यों नहीं गुलता तो आपको बता दू तेलकर आनुपानी से बड़े होते हैं, इसलिए तेल पानी में नहीं गुलता है, तो तेल के अनू, पानी के अनू के साथ हाइड्रोजन बंद का निर्मान नहीं करते हैं, अगर तेल के अनू, पानी के साथ हाइड्रोजन बंद का निर्मान करते हैं, तो तेल पानी के अंदर गुलता है, तीक है, इसका कारण है उंचाई के साथ उंचाई के साथ वायू मंडल का अपरतनांक गठता है यही मरुस्तल में म्रग तर्षणा के निर्मान का कारण है ठीक है चलिए इससे के साथ अगले पर सशिन की बात करें तो मिटिके घड़ों में जमा पानि ग्रिशमगालिन में ठंडा हो जाता है इसका कारण है यानि कि ग्रिशमगालिन है इसका पानि जब तीज पड़ती है तब ब्यूındaki का पान के समपर्क में आता है, और मटकी को ठंडा बनाने का प्रियास करता है, इसलिए जो मिट्टी के घड़ों में जो जमा पाने होता हो घिंदा हो जाता है, ठीक है? चलिए यसी के साथ अगले प्रशन की बात अगर कर लेते हैं, तो अगला प्रशन भी है कि निमली खितमें से किस यंतर के द्वारा हवा में आदरता का मापन किया जाता है तो हवा में आदरता का मापन दोस्तों आपसे पूछ ले तो हाइग्रो, हाइग्रो, हाइग्रो मिटर के द्वारा हवा में आदरता का मापन किया जाता है अगर लाएगे आलू के चिपस आदी खाते पदारतों को खराब होने से बचाने के लिए उनकी पैकेजिंग में कौन सी गैस यानि कौन सी अक्रिय गैस का प्रयोग किया जाता है तो आप जब कुरकुरे खाते हो चिपस खाते हो ठीक है तो उनके अंदर दोस्तों नाइट्रो बनायर रखती है तो बैक्टिरिया से पैदा होने वाले खतरे से बचाती है वहीं अगला प्रस्चन है एक चिसको ज annak की रूप में किसे जाना जाता है तो दोस्तों चिकछा के जनक की रूप में ठीक है छिकशा के जनक की रूप में दोस्तों अपने फ 설ोग को होती है तीक है अगला प्रफशन ये निमले-खितमेसे प्राकरतिक सूचळथक कौन सा है?' प्राकरतिक सूचळथज़ु लितमस जो लिटमस पत्र होता भी प्राकरतिक सूचh है इसकी साहता से आपने छहार और अम्ले का पता लगा सकते हैं तले व्याकिया सहीद को हल करने के प्रियाश करते है तो filter paper के टुकड़े को litmus के अमलिय तता चारी विल्यन में डाल कर सुखा लिया जाता है जिससे नीला litmus पत्र तता ला litmus पत्र प्राप्त होता है इसी विल्यन में यदि नीला litmus पत्र लाल हो जाता है तो विल्यान अमली हो जाता है बिल्कुल यानिकि एसिड हो जाता है और यदि लाल इटमस पत्र नीला हो जाता है तो विल्यान चारी हो जाता है ठीक है ये इसकी व्याक्याती ठीक है चलिए इसके साथ अगला प्रशन है कि सूखे पौधे सूखे पौधों की डंडियों से अन को प्रथक करने में प्रियुक्त प्रिक्रिया कौन जी है मतलब कि सुके जो पोदों के जो डंडे होती है उनसे अनाज को प्रथक करते हैं तो वो प्रिक्रिया क्या क्या लाती है बिल्कुल थ्रेशिंग क्या लाती है वो प्रिक्रिया थ्रेशिंग क्या लाती है पहर साथ यो तो सहेली नामक गर्व निरोदक गोली को विक्सक करने वाला संस्ता भारत में काँच देता है यानि जो सहेली नामक गोली आती है आजकल जो गर्व निरोदक गोली होती है उसके जो संस्ता है वो अपने लखनव में है कहाँ पर है लखनव में है अगला है कि निम्नांकित ग्रोव में से कौन सा ग्रह सबसे कम सगन है, तो सबसे कम सगन ग्रह की बात करें, तो सनी अपने सबसे कम सगन देखने को मिलता है, सगन यानि कि जैसे कि ये एक आयताकारपटी है, इसके अंदर डॉट, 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 ये कुछ ठीक है? और एक और मेरे पास आईतागारपटी है, इसमें एक दो तीन डोट है, तो मतलब कि आप सगन और बिरल माध्यम् होता है, आपने साइंस में पड़ा होगा, तो यह बिरल माध्यम है और यह सगन माध्यम् है, यानि कि जिसमें ज्यादा चीजे होगी वह Second Term, जिसमें कम चीज़ होंगी वह Viral Term, ठीक है? छलिए इसके साथ अगले परिशन की बात करें अगला प्रशन है कि निमलेकित में से कौन सा सोर परिवार का सदश्य नहीं है, तो सोर परिवार का सदश्य तो आप सबको पता है, सोर परिवार का सदश्य में से कौन सा नहीं है, भाई शुदर गराया आते हैं, उपगराया आते हैं, दूमके तो आते हैं, लेकिन उलकाएं, अपने शंसले से सूचक है यानि की करत्रियम सूचक के नाम से चाहन सकते हैं अगला LED का पूरा नाम बिल्कुल जो आपके घरों में LED यूज होती है उसका पूरा नम आप से पूच सकता है तो आपको बताना है LED का पूरा नाम परकास उच्छर्जक डायोड क्या बताओगे प्रकास उच्छर्जक डायोड है। जाएगा ठीक है चलिए आगलाब प्रशन है कि सरप्रतम गोल जी उपकरण को किसने वर्णित किया था जो गोल जी काई है दोस्तों आपने कोशिका के बारे में सेल्स के बारे में अगर थोड़ा बहुत बढ़ा है तो आपको पताए कि सेल्स के अंदर सेल्स की जो खोज है को और प्रषंक और रोबोटो और इसके अलावा प्रशन के बात बहुता है तो सोर मंडल में ग्रह की गति किसके सनक्षण का उदान है, तो ग्रह की गति किसके सनक्षण का उदान है, कौन यह समवेक का उदान है, कौन यह समवेक का उदान है, कौन यह समवेक के कारण ही, जो ग्रह हैं, वो आपस में सटे हुए हैं, दूर-दूर हैं, अगर कौन यह समवे तो common corp वे कतला आपने खाई भी होगी कतला मचली और इसके साथ रोहू मचली भी आपने खाई होगी तो ये A और B, A वे B राइट आंसर देखने को मिल जाएगा आगला प्रशन है कि नाभी के उर्जा सेहंत्रों के विदुद उत्पन करने के लिए किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है तो नाभी के उर्जा सेहंत्रों से विदुद उत्पन करने के लिए अपने यूरेनियम 235 का इस्तमाल किया जाता है किसका यूरेनियम 235 का इस्त माल ही नाभी के उर्जा सेंद्रों से विदुत उत्वन करने में किया जाता है यह अपने समस्थानिक है कुछ ठीक है आगला प्रशन है कि एक स्रोथ 400 हर्ट की आवर्ती की ध्वनी उत्सर जित करता है लेकिन प्रेक्षक इसे 390 हर्ट सुनता है यह किसका कारण है यह दोस्तो मतलब कि एक स्रोथ 400 हर्ट की आवर्ती की ध्वनी उत्सर जित करता है मतलब कि ए वेक्ती है यह ए वेक्ती 400 हर्ट की ध्वनी उत्सर जित करता है मतलब कि 400 हर्ट की ध्वनी के साथ आपनी आवाज को आगे पहुंचता है लेकिन अगले वाले को यह 390 हर्ट सुनाई देता है कितना 390 Hz सुनाई देता है मतलब कि 10 Hz कम हो गए 10 Hz कम हो गए तो इसका सीधा सिंपल सिंपल जवाब आ जाएगा कि प्रेक्षक है जो प्रेक्षक है वो स्रोता से दूर जा रहा है मतलब कि जो B वेक्ति है वो A वेक्ति से दूर जा रहा है अगर वो भीवेक्ती वहीं के वहीं रुख जाये तो उसको 400 Hz की आवर्टी ही सुनाई देगी ठीक है चलिए अगला प्रशन देखने को मिलता है अपनको कि रैस्पीन ओसदी प्राप्त होती है जो रैस्पीन ओसदी असाथी हो वो किस से प्राप्त होती है तो रैस्पीन ओस दी है साथी हो अपने राउलोफिया सरपैंटी ना में देखने को मिलती है ठीक है यह वेग्छ 있는 का है इसमें अपने को देखने को मिलती है चलिए इसके साथ बात करते हैं कि ड्राविन फिंचेज अपने सरीर की किस सनशना की विभिनताओं के लिए परिशिद है तो ड्राविन फिंचेज जो है ये अपने सरीर की किस सनशना की विभिनताओं के लिए परिशिद है ये ड्राविन फिंचेज है दोस्तों ये चिडिया है क्या है एक चिडिया है जो अ अध्यान किया था और अपनी पुस्तक में भी इसका अवलोकन किया था ठीक है चलिए अगला एक दंत मंजन को सपेद बनाने वाले रसायन का नाम बताईए यानि कि जो दंत मंजन है वो आप रोजाना जो टूथ पेस्ट का उप्योग करते हैं वो जो दंत मंजन है उसको सपे Remote Sensing Application Center काँ पे सते हैं यानि कि विज्ञान और प्रोदोगी की विभाग के द्वारा एक कारत है राज्य Remote Sensing Application Center यह अपने काँ पे हैं यह अजमेर में हैं यह संस्ता सेटलाइट के जरिए उपजाओ जमीन तथा बंजर जमीन का सरवेग करती है अजमेर में है यह संस्ता ठी प्रिश्ण है और नेमिर को मिलाना है तो आसानीसे मिला सकते हैं कैसे मिलाइगी देखिए और यह अपने प्रथम चरण में पूचा था दी का तीन और सी का एक तो राइट अंचर फोर्थ नम्मर का देखने को मिल जाएगा चलिए इसके साथ अगले प्रेशन की बात करते हैं तो अगला प्रेशन देखने को मिलता है कि समुद्र विज्ञान का जनक कोन है बिल्कुल मोटर वहान एक्जाम में पूछा गया है मोट आधिक अध्यन की जाता है इस छेत्र में काम करने वालों को ओशनोग्राफर कहते हैं ठीक है समुद्र विज्ञान के अंदर काम करने वाले लोगों को ओशनोग्राफर के नाम से जाना जाता है ठीक है अगला कि पहाड़ पर चड़ता हुआ वेक्ति आगे की और इस्थाई की तरफ जुकर चलेगा तो अपना इस्ताई तो बनाए रखेगा अपनी stability बनाए रखेगा और इसी साथ वो आगे की तरफ बढ़ेगा ठीक है यह जब हम पहाड पर चड़ते हैं तो हमारा गुरुत्व केंदर आगे की और बढ़ जाता है इसे संतुलित करने के लिए हमें भी आगे की और चलना पड़ता है नहीं तो हम अपना संतुलन खो सकते हैं और नीचे पहाड से गिर सकते हैं और अपनी हड़ी पसली तूट सकती है कितने परशेंट 99.99% चांस है से ठीक है तो अपन को आगे की और जुकर ही चलना होगा अगर आप पहाड की और चड़ाई कर रहे हो तो ठीक है चलिए अगला के CSIR का केंदरी है इलक्ट्रोनिक अभियांतरी के अनुसंदान संस्तान है सीरी के और जुकर हैं तो यह आगे अगला परशन हमें विज्ञान ए वंप्रौददों के विभाग किषिस अस्तापित है तो राज़स्तान में विज्ञान एवं प्रावदों हे विपाग है ऊपने दोस्तों गने 1983 में अपने राजस्तान में विज्ञान एमप्रवदुगी की विभाग किस्ता अपना हुई थी अगला वैक्सिनेशन सब्द एक लेटिन सब्द से प्रयुक्त उत्पन हुआ है जिसका अर्थ क्या होता है पटवार 2021 में पूछा गया था क्योंकि उस समय अपने अपने कोरोन पास्कल तो किसका होगा पास्कल दाब का है पास्कल दाब का मातरक है ठीक है पास्कल दाब का मातरक है अंतराश्री टी है अंतराश्री मातरक पदती में ठीक है तो इस परकार से कुछ साथ मूर राश्यों में इनके मातरक दो पूरक राश्यों में इनके मातरक भी विदमा जैसे लंबाई का मात्र मिट्र है, द्रिववान का किलोग्राम है, समय का सैकेंड है, भी धारा का अमपीर है, ताप का कैलिविन है, जोती तीवृता केंडला पदार्त की मात्रा का मॉल है ठीक है? इसे के साथ जो पूरक मात्र का है वो समतल कौन का रेडियन है और ठोस कौन का क्या है, इस्टेरेडियन है, ये बात आपको यहां से पता होने चाहिए, कुछ बाते एड और होगी है, ठीक है, चलिए, अगला परशन देखने को मिलता है कि भारत का प्रथम देशी विक्सत डियने प्लाजमिड टीका कौन सा है, तो भारत का प्रथम देशी इस्टेए ने प्लाजमिड टीका आपसे पुस ले, तो बताना है जाइकोवा, जाइकोवड़ी, याएय जाइकोवडी, अपने भारत का प्रथम देशी विक्सत डियने प्लाजमिड टीका है, ठीक है, जो अपने, जो अपने कोरोना काल के समय कामा आया था, बिलिचिंग प्लॉरफॉम बनाने में होता है और भीजिशल को के टाणू रहीत करने में होता है ठील क्या अदीकर के टे ř皆さん राघन से ऊते यह नहीं होटा चमाली सब़ाइक प्रीशन है कि विसवगोरäया दिवस कम बनाइजता है तो विसवग गोरराया दिवस आप से पूछ लिए तो बताना है 20 मार्ज को विसवगोराइया दिवस बनाइज़ता है जर्म प्लाजम के पंजी करण की नोडल एजिंसी के बारे में आपसे पूछ रहे तो बताने National Bureau of Animal Genetic Researches करनाल यह अपने का पर है करनाल और करनाल का है हरिया नामे ठीक है चलिए इसे के साथ अगले परिशन के बात कर लेते हैं सर अगला परिशन देखने को मिलता है अपनको सर तो वातावन यह परदुश्रन को रोकने के लिए भरत सकार के दौरा यह कारिक्रम चला गया था गुनिस सो चीएंसी ने सो चीएंसी में अभी बात की थे गुनिस अतराचिम क्या हूँ था तो राजस्तान में विज्ञान अउंपरावद्रे बात की सान्दरता में प्रते जाता है अगला केंद्री खाद प्रोधोगी अनुशंधान संस्थान आप कह सकते हैं तो मैसूर में हैं कहां पे मैसूर में ठीक है चलिए भाई हवा की चाल नापी जाती है तो हवा की चाल नापने वाला यंद्र आप से पूछ ले तो आपको बताना है एनी मोमिटर हवा की चाल मापने वाला यंद्र है अगला जो जल है वाटर है उसका क्वेथनांग कितना होता है तो जल का क्वेथनांग कितना होता है यह होता है दो सो बारा फॉरन हाइड कितना होता है वैत आप जिस पर किसी द्रव का वाश्ट दा वाईमन लेद आपके बराबर हो जाता है उ लगबग मैं आपको 1500 प्रशन और करवाँगा, बस आपको क्या करना है, आज के लिए तो इतना ही, आपको क्या करना है दोस्तों, आपको करना है इस वीडियो को लाइक, और लगबग इस वीडियो पर दोस्तों, 50 से ज़्यादा व्यूज आ जाएं, तो मैं आपके लिए 2nd प पहुंचा देते हों, ठीक है, तो मेरा सपोर्ट करने की आपसे गुजारिस है, कि मुझे ज़्यदा सपोर्ट करने की कोशिस करें, आपका छोटा मित्र गिनाते, बड़ा मित्र गिनाते, या फिर बड़ा भाई किनाते, ठीक है, ठाइक यू, धन्यवाद.